हम लोग बात करने जा रहे हैं मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना में लास्ट डेट के बारे में। आज लास्ट डेट है मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना में जिन्होंने अभी registration नहीं करा है, जो लोग भी टैबलेट प्राप्त करना चाहते हैं और उन्होंने अभी एग्जाम नहीं दिया है, पहली पहली बार मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना में registration कर रहे हैं, या उन्होंने पिछली बार registration करा था, एग्जाम नहीं दिया था, या एग्जाम नहीं दिया था या एग्जाम दिया था क्वालिफाई नहीं हुए थे, जो भी है व्हाट एवर, सबको registration करना है। जो लोग एग्जाम क्वालिफाई हुए थे उन्हें भी registration करना है, ठीक है। जिनका टैबलेट में नाम है लिस्ट में उन्हें भी registration करना है। एक बार और समझ लीजिए आप, मतलब registration सबको करना है, ठीक है। काफ़ी सारे वीडियोज़ में मैंने बताया है, कोई कन्फ्यूजन ना रहे कि मैंने registration नहीं करा, तो आप सभी लोग registration कर दें। 2021-22 सत्र के लिए वहाँ पे registration का ऑप्शन है, आप registration कर दें। और लास्ट डेट आज 20 अक्टूबर का जो है रखा गया है। साथ ही पूरा का पूरा शेड्यूल है कि कब एग्जाम है, एग्जाम कैसे दें, registration के बाद क्या करें, ये सारी प्रक्रिया के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो एग्जाम की बात करें तो एग्जाम आपका 4 डेट में एग्जाम है, जो कि आईआईटी के लिए अलग डे में है, फिर नीट का है, फिर ऐसे सीडीएस एनडीए है और एक आपका आईएएस पीसीएस यानी कि यूपीएससी यूपीपीएससी का एग्जाम तय है। तो मैं आपको एक बार शेड्यूल दिखा दूं, फिर आगे बात करता हूं। यहाँ पे 20 अक्टूबर 2021 तक लास्ट डेट है, इसके पहले पहले तक आपको registration कर देना है, जो कि मैंने आपको बता ही दिया। इसके बाद चारों परीक्षाओं का यहाँ पे शेड्यूल दिखा दूँ। सबसे पहले मैं दिखा दूँ आईआईटी का, जो कि सबसे पहले डे एग्जाम है, यानी कि कल एग्जाम है आईआईटी का। 21 अक्टूबर को 2 बजे से 3:30 बजे दोपहर में आपको एग्जाम देना होगा। उसके बाद आ जाता है नंबर नीट का, यानी कि 22 तारीख को 2 बजे से 3:30 बजे। टाइमिंग सबका सेम है, बस डे अलग-अलग है। नीट का एग्जाम देना है आपको, फिर आपको एग्जाम देना है 22 के बाद 23 और 24 छुट्टी है, किसी तरह कोई एग्जाम नहीं है। फिर 25 अक्टूबर को 2 से 3:30 पीएम में आपको एनडीए या सीडीएस का एग्जाम देना है। एनडीए और सीडीएस का सिलेबस एक जैसा है, इसीलिए उसके पेपर एक जैसे आते हैं, ठीक है। फिर है 26 तारीख को, जो कि यूपीएससी यूपीपीएससी का एग्जाम है, टाइमिंग सेम है। तो ये पूरा का पूरा शेड्यूल आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यदि, यदि आप चाहें तो बार-बार इस वीडियो को देख भी सकते हैं। इसमें आपका पूरा शेड्यूल है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग एग्जाम कैसे दें, कहाँ दें और कैसे जानें। उसके साथ-साथ हम लोग जान लें कि साथ से, साथ साथ जान लें कि रिजल्ट कब आना है और क्लासेस कब से स्टार्ट होनी है, उसका भी डेट पहले से ही टेंटेटिव है। यहाँ देख सकते हैं परीक्षा का परिणाम जो है 29 अक्टूबर का अनुमानित तिथि टेंटेटिव डेट एक रखा गया है कि 29 अक्टूबर को रिजल्ट घोषित कर दिया जाए, यानी कि 26 तारीख को जैसे ही आप एग्जाम देंगे 27 28 छोड़ के उन्नीस उनतीस तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट कहाँ कैसे देखें वो भी मैं आपको बता दूंगा। सब कुछ पूरा का पूरा फुल प्रूफ प्लान है मेरे वेबसाइट पे। मेरे वेबसाइट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वहाँ एक अलग अभ्युदय का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, अभ्युदय का एक अलग कॉलम है, उस कॉलम पर आप क्लिक करेंगे तो अभ्युदय से जुड़ी जितनी भी जानकारियाँ आपको चाहिए होंगी सब कुछ एक क्रम, एक जगह, एक प्लेटफॉर्म पर दी गई हैं।
यहाँ देख सकते हैं 29 अक्टूबर को जैसे ही रिजल्ट आएगा उसके कुछ ही दिन बाद आपको 15 नवंबर के आसपास क्लासेज जो है स्टार्ट कर दी जाएंगी। क्लासेज आप ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी मोड में कर सकते हैं। जो लोग पहले से ही कंफ्यूज थे, परेशान थे और कुछ लोग इस नाते जाते थे कि टैबलेट मिलेगा कि ऑफलाइन क्लास करेंगे तभी मिलेगा, वो भी कंफ्यूजन अब की दूर हो गया। जैसा कि मैं शुरू के वीडियोज़ में बताता हूँ, आप ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे भी क्लास करेंगे, टैबलेट लिस्ट में नाम आपके मेरिट के अकॉर्डिंग ही आएगा। जितना नंबर आप परीक्षा में लाएंगे उसी के अकॉर्डिंग आपका नाम तय किया जाता है। तो आप अपनी तैयारी जारी रखें। पेपर कैसा आया था पिछली बार, यदि आपको देखना हो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे एक अदर यूट्यूब चैनल का लिंक है, उसमें लिखा होगा कि अभ्युदय योजना का पेपर कैसे आया था, इस तरह का हेडिंग होगा। आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप पेपर भी देख सकते हैं। मैंने पेपर वहाँ पूरा डाल दिया है पिछली बार वाला, तो आप वहाँ जाकर के विजिट करके देख सकते हैं। कोई माइनस मार्किंग नहीं होती है। 50 से साठ क्वेश्चन, किसी में 40 क्वेश्चन, इस तरह के शेड्यूल वाइज बनाए जाते हैं। कोई फिक्स नहीं होता है और ना ही अगली बार इस बार भी फिक्स है कि कितने प्रश्न वो लोग देंगे। फिलहाल माइनस मार्किंग अभी तक नहीं है, आपको ऑप्शन बस टिक करना होता है। गूगल फॉर्म पे वो लोग पिछली बार परीक्षा दिलवाए थे, अभी अगली बार किस पे दिलवाते हैं अब देखना होगा। फिलहाल और बात करते हैं। हम आपने जान लिया कब है, कब से क्लासेज वगैरह चलेंगी। तो registration के बाद क्या करना है, registration के बाद यदि आपको registration नंबर मिल गया है तो आपको कुछ नहीं करना है। यदि आपको registration नंबर नहीं मिला है तो आप मेल आईडी और मोबाइल नंबर चेंज करिए, दूसरे का डालिए, अपने घर में किसी का रिश्तेदार का डालिए, फ्रेंड का डालिए, मतलब उसमें आप चालू हालत में मोबाइल नंबर registration होना चाहिए और आपका मेल आईडी registration के लिए आप registration कर लें, registration नंबर जरूर प्राप्त कर लें, ठीक है। एक बार ज़रूर सुन लें। ऑलरेडी रजिस्टर्ड जिनका दिखा रहा है वो लोग दूसरे नंबर से फिर से ट्राई करें और ज़रूर registration नंबर प्राप्त करें, ठीक है। एक बार और कह दे रहे हैं। तो आप registration करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट एग्जाम के लिए आप एलिजिबल हैं। एग्जाम कैसे देना है वो सब कुछ आपको वीडियो के माध्यम से पता चलता रहेगा। जैसा कि कल एग्जाम है, कल भी एक आपको वीडियो मिल जाएगा, आपको कल सुबह ही वीडियो मिल जाएगा कि कैसे कैसे एग्जाम के लिए क्या क्या प्रोसेस है और कैसे आप लॉगिन वगैरह करें। एकदम टेंशन फ्री रहिए, ऐसे लगेगा आपको सब कुछ एग्जाम के पहले प्री एग्जाम आप दे रहे हैं, ठीक है। सब कुछ वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे। साथ ही एग्जाम आपको कैसे देना है तो ऑनलाइन देना है, घर बैठे बैठे देना है, कहीं नहीं जाना है, कहीं साइबर कैफे जाने की जरूरत नहीं है। मोबाइल है मोबाइल में दीजिए, लैपटॉप है लैपटॉप में दीजिए, पीसी है पीसी में दीजिए, टैबलेट में दीजिए, जो भी आपके पास हो उससे आप एग्जाम निसंकोच बेहिचक दे सकते हैं, ठीक है। और उसमें किसी तरह माइनस मार्किंग नहीं है, कई बार मैंने बता भी दिया है। आप क्वेश्चन अगर 50% से ज़्यादा अटेम्प्ट कर ले जाते हैं तो बढ़िया है, ज़्यादा चांसेज है आपके सिलेक्शन, उसमें चांसेस जो हैं बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो आप वही वही क्वेश्चन पहले सेलेक्ट करिए जो आपको आते हों, फिर जो ना आते हों फिर उसको सेकेंड राउंड में करने का प्रयास करिए, ठीक है। और कुछ पूछना होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।